हलो दोस्तों नमश्कार आए स्टाट करते हैं 28th February की क्लास टाइटल है Promising Bill Promising Bill में Promising जो शब्द है उसका Word Category होगा Executive और Bill है ये होगा Noun तो Noun का Modifier है इसलिए Executive है और Promising जो शब्द है इसका मतलब है या अप इसे कहेंगे Favorable या फिर आप इसे कहेंगे Hopeful तो आप इसे Hopeful भी कह सकते हो Favorable भी कह सकते हो आशाजनक कहा जा सकता है क्या कह सकते हो आशाजनक ठीक है जो आपको लगे कि आपके Full of Hope है, Full of Promises है उसे कहते हैं Promising तो Bill विध्यक को बोलता ही है तो एक ऐसा विध्यक है जो आशाजनक है तो आशा, जनक, विध्यक किस बारे में है? ये gig workers और gig economy को लेकर एडिटोरिय लिखा गया है क्या होता है gig worker? जब देखते हैं कि आजकल जो food delivery करने के लिए जो bike से food delivery कर रहे हैं या फिर ride share करते हैं है ना? तो ये किस कारण से करांती आई है? जो smart phone के कारण ये करांती जो आई है ये smart phone पर depend करती है पूरी की पूरी economy gig workers तो gig workers के लिए जो freelancer होते हैं जो जब चाहें तब job join कर सकते हैं इनको जितना समय देना चाहें उतना समय दे सकते हैं है ना? और इनको जो companies होती हैं वो अपने partner की रूप में देखती हैं employees की रूप में नहीं देखती हैं कई बार इनका अहित होता नजर आता है तो साजस्तन सरकार ने एक पहल की है इनके लिए एक bill बनाया है उसी को लेकर editor ये लिखा गया है promising bill तो देखिए विस्तार से पढ़ेंगे इसको इसका PDF और इसके जो words है वो आप देख सकते हैं टेलेग्राम चैनल पर link description में दिया है आशिस classes नाम से channel है वहाँ पर आपको ये सब कुछ मिल जाएगा क्या कहना चाहरा है with an estimated 8 million people तो लगभग estimated का मतलब about, around तो लगभग 8 million लोग employed हैं एक industry में एक ऐसे छेतर में built on जो बना हुआ है किस पर the back back का मतलब सहरा कह सकते हो of the smartphone revolution तो smartphone की जो कुरांती आई है उसके आधार पर एक industry बनी हुई है और उसमें लगभग 8 million लोग लगे हुए है gig work repeat कर देता हूँ gig work क्या होता है gig worker उस विक्ति को बोलते हैं जो freelancer है जो अपनी इच्छा से company से जुड़ता है जिसे आप देखते हैं कि आजकल swiggy, jometo, blinkit ये सब gig workers किस रेनी में आएंगे ठीक है इसके अलावा ola, uber, ये सब जो ये सब gig worker किस रेनी में आएंगे तो ये जो है gig work अब बन चुका है ये इसकी verb है क्या a major source एक मुख्य स्रोत किसका jobs का किसके लिए youth के लिए कहां पर भारत में तो gig work की verb जो है वो has become है a major source में a determiner major adjective source noun और preposition ये इसका object jobs फिर preposition फिर इसका object फिर preposition फिर इसका object तो object zone noun है तो लगभग 8 million लोग जो employed है एक ऐसी industry में जो smartphone revolution के आधार पर बनी हुई company है उसी के साथ gig work जो है एक मुख्य स्रोत बन गया है युवाओं के लिए काम का भारत के अंदर it goes without saying जब आप यह बोलते हो goes without saying इसका मतलब सब कुछ clear है कहने की जरुवत नहीं है ठीक है तो यह इसका मतलब कह सकते हो to be clear to be clear बिलकुल स्पस्ट होना कुछ भी कहने की आवशक्ता ना होना उसे कहते हैं go without saying तो यह बात बिलकुल स्पस्ट है that in a country की एक ऐसे देश में where informal labor and unemployment have defined the nature of the jobs market in the last decade जहां पर informal labor, अनौपचारिक श्रम and unemployment और बेरोजगारी उसने परिभाशित किया define किया the nature of the jobs jobs का nature कैसा होगा किस प्रकार की कारिया होंगे job market का nature कैसा होगा in the last decade पिछले दशक में वहीं the gig economy जो gig economy है वो अर्थेवस्ता जिसके अंदर इस प्रकार के काम का चलते रहते हैं उसको बोलते हैं gig economy इसने ये has been a beneficial outlet ये एक lab diet outlet का मतलब source रहा है है ना यहाँ outlet का मतलब क्या है source ये एक beneficial source रहा है किसका employment का रोजगार का तो कह रहा है कि इस बात में कोई शक नहीं है ये विस्पस्ट है इसमें कहने की जरुद नहीं है it की verb goes है कि ये conjunction है कि एक ऐसे देश में जहाँ where आ रहा है इस देश के लिए मतलब ये एक relative adverb है जो जगह बताने का काम करे वो adverb होते हैं ये where है वो देश के लिए आ रहा है एक ऐसे देश में जहाँ अनौपसारिक श्रम और unemployment दो हो गए इसकी verb हो गई have defined इन दोनों ने परिभाशित किया है jobs के nature को jobs market के nature को कब पिछले दशक में ठीक है तो the geek economy जो geek economy है वो रहा है एक beneficial outlet beneficial हो गया लाबदाएक executive outlet हो गया noun तो एक लाबदाएक source रहा है किसका employment का मतलब रोजगार का इसका screen short up ले सकते हैं वैसे इसकी language आसान है बस ये gig worker आपको समझ में आ गया होगा इसको ही बार-बार में repeat किया गया है ज्यादा words आज की class में इतने words नहीं मिलेंगे कितना आपने पिछले एक दो दिनों में देखे हैं तो ये बात wishes करके सच है इसकी वर इज है especially का मतलब होता है particularly ठीक है तो ये बात सच है किस wish में you are और जो पलायनवादी workers है migrant workers है जो कहीं पर जाकर काम करते हैं इनके विशे में as क्योंकि यहाँ पर because का meaning देगा as conjunction है बताया हुआ है आपको कि as preposition भी होता है as conjunction भी होता है as adverb भी होता है तो यहाँ पर conjunction है क्योंकि नया close start हो रहा है क्योंकि way way कॉन ये migrant workers और youth जो है वो seek seek का चाहना तलाशना कोशिश करना ये सब मतलब होता है ready and quick means इनको एक बिल्कुल ready तयार हलत में और quick बहुत जल्दी means साधन चाहिए किसका securing finances अपने width को सुरक्षित करने का मतलब उने पैसा आना चाहिए and flexible hours और उनको इतना ही समय देना है जितना वो दे सकते हैं flexible का मतलब ऐसा नहीं कि 9 से 5 की duty है 10 से आपको 6 तक जाना है ऐसा मतलब एक office hours नहीं है जब चाहिए जब वो काम कर सकते हैं an option ये एक ऐसा विकल्प है used by informal workers जो अनौपचारी कारे जो करमचारी होते हैं उनके द्वारा use किया जाता है who who आ रहा है workers के लिए ये वो workers हैं जिन्होंने इस्तेमाल किया है gigs को moon lighting के लिए moon lighting जो होता है ये इसका मतलब है कि second job कोई भी जैसे आप किसी company में काम करते हो अब उस company को बताए बगैर अगर आप part time एक और काम करते हो तो उसको moon lighting बोलते हैं ठीक है तो moon lighting के लिए ये इस्तेमाल करते हैं repeat कर रहा हूँ this की verb is है day की verb seek है seek की तिनों forms हम सीखते आए हैं पिछले कुछ sessions से बहुत बार मैंने बताया है seek second form होती है sort और third form भी इसकी क्या होती है sort चाहना, तलाशना, कोशिश करना तो ये विशेश करके सच है युवाओं और migrate workers के लिए क्योंकि वो लोग चाहते हैं एक ready और quick means एक ऐसा साधन जो बिलकूल तयार हो और जल्दी उनको मिल जाए किस के लिए अपने finances को secure करने के लिए कि रुपए पैसे के विवास्ता जी उनमें बनी रहें की कमी ना आए और flexible hours रहें है ना, जब चाहें वो तब काम कर सकते हैं एक ऐसा option है जो use किया जाता है informal workers के दोरा कौन से informal workers जिन्होंने gigs का इस्तमाल किया है moonlighting के लिए ठीक है with growing smartphone use अब इस चीज के साथ की भई smartphone का use बढ़ रहा है and then reliance on reliance में on लगता है यह dependence on होता है reliance on equals to dependence on निर्भरता को बोलते है reliance का मतलब निर्भरता है dependence का मतलब निर्भरता है on लगेगा तो smartphone का use तो बड़ी रहा है इसके चलते जो निर्भरता है applications पर किसलिए daily needs और purposes के लिए प्रतिदिन की आवशकताओं और उद्देश्यों के लिए the gig economy is only set to flourish जो gig economy है वो set है वो निश्चित रूप से flourish करेगी पन पेगी progress करेगी flourish का मतलब है progress करना prosper करना in terms of usage किस संबंद में बात करें uses की बात करें मतलब उपयोग की बात करें opportunities आवसरों की बात करें इस संबंद में क्या कह रहा है फिर समझना बहुत आसान है smartphone का इस्तेमाल बढ़ रहा है इसको चलते और application निर्भरता बढ़ रही है क्योंकि प्रति दिन की जो भी आवशक्ता है जो भी हमारे उद्देश्य है वो आजकल smartphone application से हम पूरे कर लेते हैं हमें कुछ भी मंगवाना है application का use हम करते हैं कोई भी service चाहिए है application का use करते हैं तो इन चीजों के चलते जो geek economy है वो निश्चित रूप से आगे बढ़ेगी चाहिए उपयोग की बात करें अवसरों की बात करें इस संबन में ये जो word है इसको purpose बोलते है purpose पढ़ा करो इसको purpose होता है ठीक है इसका screenshot ले सकते हैं आगे देगे yet increased competition among platforms and availability फिर भी बढ़ा हुआ जो प्रतिस परदा है किन के बीच platforms के बीच और availability जो है उपलबदता है किसकी cheap labor force की कि सस्ते दरों में आपको काम करने वाला मिल जाता है ये दोनों चीजें एक तरफ तो क्या है बढ़ा हुआ competition competition noun है ये increase है वो executive है तो फिर भी बढ़ा हुई प्रतियोगी था किस बीच में platforms और availability platforms के बीच मतलब अलग-अलग platforms जैसे कि मैंने आपको example दिये कि आप अगर food industry की बात करें तो स्वीगी जो मैं टो बलिंकिट ये तीन नाम आप जानते है ठीक है तो इनके बीच में मतलब competition बहुत जादा है साथ में इनके पास जो labor force है काफी सस्ती है काम करने वाल लोग बहुत सस्ते मिल जाते है इन दोनों ने क्या किया है have led इसकी वर्ब have led है led है वो lead की second और third form होती है lead, led, led तो इससे हुआ ये है कि ये परिणाम बना है कि इसका lowering of incentives for gig workers कि इस चीज़ ने gig workers के लिए incentives को कम कर दिया है incentives का मतलब क्या होता है कि भई आप मतलब कोई प्रोचसान राशी जो दी जाती है उसको incentive बोलता है तो इसने gig workers के जो incentive मिलना चाहिए वो कम कर दिया है even edge even edge एक fridge है इसका प्रियोग हम तब करते हैं जब दो काम साथ साथ में हो रहे हैं साथ में देखो their workload and uncertainty of work hours उनका जो workload है और जो काम करने के जो hours होते हैं उनकी एनिश्चित्ता है इस चीज़ ने भी क्या कर दिया है increase कर दिया है significantly ये भी बढ़ चुके हैं significantly मतलब बहुत ज़्यादा significantly का एक synonym आप क्या कर सकते हो significantly की जगह पर आप कर सकते हो considerably बहुत ही ज़्यादा तो बहुत ज़्यादा इसने क्या कर दिया है ये दुन चीज़े बढ़ चुके हैं workload भी बढ़ चुका है और इनके काम करने के जो घंटे हुआ करते थे पहले 4-5 घंटे काम तो आज कल 8-10 घंटे काम करना पड़ता है relative to pay किसके तुलना में payment के तुलना में मतलब पैसा कम मिलने लग गया है which has also become insufficient for many जो की हो चुका है बन चुका है payment के लिए दे रखा है ये payment जो है वो भी बन चुका है insufficient ए परियाप for many बहुतों के लिए which relative pronoun है एंटे से रेनो कनेक्ट करेगा pay के लिए आ रहा है pay की verb है वो has become है also जो है ये ad verb है और इसका परियोग हम कहां करते हैं या तो man verb से पहले करते हैं या फिर sentence के पहले करते हैं ठीक है या फिर इसका परियोग हम करते हैं helping verb और be being के बीच में ये कुछ position जहां रखनी होती है many जो है वो determiner होता है अगर इसके बाद में noun दे रखा है और many जो है pronoun होता है many को pronoun कहेंगे जब इसके बाद में noun नहीं होता है अगर noun नहीं है तो यह pronoun है तो यहाँ पे देखो noun नहीं है तो pronoun है और for preposition है preparation का object होता है object noun या pronoun होता है तो इसे pronoun कहा जाएगा ठीक है फिर समझ देजिए ये तोनों चीज़े हैं एक तरफ तो platforms के बीच बढ़ी भी परतिस पड़धा और cheap labor force की उपलब दिता इसकी verb है have led इसका परिणाम तो ये निकला है कि जो gig workers के लिए incentives होते हैं प्रोचसाहंदाशी है वो कम हो चुकी है साथ साथ में workload और uncertainty जो है workers की ये बढ़ चुकी है adding this to the fact अब इस चीज़ को add करें हम इस fact से that gig workers are not recognized as workers कि gig workers जो है उनको नहीं जाना जाता है workers के रूप में बट partners बलकि उनको साज़धार मानते हैं मैंने शुरुआत में बताया था आपको कि ये companies कहती हैं कि जो हमारे साथ काम कर रहे हैं वो हमारे workers नहीं है वो हमारे partners हैं अब जब partners आप बोलते हो workers नहीं बोलते हो तो बहुत सारे lab workers को मिलते हैं वो lab इनको नहीं मिलते हैं वही समझाया गया है कि adding this to the fact इस चीज़ को add करते हुए किस के साथ add के साथ to लगेगा इस तथे में इस fact में कि gig workers जो है gig workers की वर आर है वो उनको नहीं जाना जाता है किस रूप में? workers के रूप में बलकि किस रूप में जानते हैं? partners के रूप में किस के दौ़ारा? अधिकांश aggregating platforms के दौ़ारा most का मतलब अधिकांश होता है aggregating platforms aggregating क्या होता है? शुरू किया है उसको बोलते हैं aggregating platforms and they lack और उनमें कमी है देखी वर लैक है any social security किसी भी समाजिक सुरक्षा या related benefits या संबनित कोई भी लाब due to them as workers जो उनको मिलना चाहिए किसी चीज़ के लिए due है इसका मतलब वो मिलना चाहिए उनको as workers श्रमिक के रूप में करमचारी के रूप में तो कहरे इसी factor में एक चीज़ ओड जोड दीजिए कि gig workers जो है उनको ये companies क्या कहती है ये जो aggregating platforms है जो बहुत से units को शामिल करके बनते हैं ये platforms ऐसे कहते हैं कि ये partners हैं हमारे workers नहीं है अब partners अगर हैं तो इसका मतलब उनके पास समाजिक सुरक्षा और जो सम्मंदित benefits मिलने चाहिए उनको workers के रूप में वो इनको नहीं मिलते हैं तो इस चीज़ के चलते working conditions जो हैं जो काम करने के स्थितियां हैं वो बन चुकी हैं increasingly harsh बहुत ज्यादा strict या बहुत ज्यादा harsh बन चुकी है in an industry harsh unpleasant मालो मतलब सुखद नहीं रही इस्तितियां एक ऐसे industry में that is no longer a flezzling one flezzling का मतलब है new या फिर कहेंगे developing जो नया नया हो ठीक है तो ये वो industry है जो अब नहीं नहीं है working conditions की verb have become है increasingly adverb है harsh adjective है preposition है end determiner है industry noun है अब industry के लिए दे रखा है that relative pronoun है इसकी verb है is फिर no होता है वो आपका determiner होता है longer है वो adjective है a flezzling one flezzling जो है वो फिर से adjective है one है यहाँ पे noun का काम कर रहा है ठीक है वैसे ये industry के लिए आ रहा है इसे pronoun कह सकते हूँ तो यह वो industry है जो अब नई नहीं नहीं रही है this is now evident evident का मतलब होता है clear या apparent spust अब ये बात spust हो चुकी है in growing flash strikes flash strikes का मतलब है sudden strikes अचानक से strike बिना बताए strike sudden strike को बोलते है flash strike मतलब ये बिना बताए strike जब चाहे तब strike कर लेते हैं gig workers बताया था gig workers क्या है तो अब ये बात spust हो रही है बढ़ती हुए gig workers की strikes में दिखता है अचानक से जो ये strike करते हैं उसमें सब बातें साब दिखती हैं screenshot ले सकते हैं फिर कहरा seen in this light ये इस परिप्रेक्षे में इस संदर्ब में देखें seen in this light तो अगर इस परिप्रेक्षे में देखें इस संदर्ब में देखें the decision by the Rajasthan government अब ये पूरा एक base बनाया है लिखक ने अब ये आ रहा है मुख्य मुद्दे पर की editorial लिखा क्यों था इसने तो जो Rajasthan government का decision है क्या Rajasthan government ने कहा है कि हम deliver करेंगे क्या एक bill बिल का नाम देखो Rajasthan platform based gig workers ठीक है अब इसका ये bill है 2023 का should be welcomed इसका स्वागत किया जाना चाहिए should be welcomed क्या होता है should be plus third form इसका स्वागत किया जाना चाहिए passive voice है even if चाहे even if का मतलब होता है चाहे ऐसा हो चाहे वैसा फरक नहीं पड़ता है ना इसको बोलते हैं चाहे it will be introduced चाहे इसको introduce किया जाएगा चाहे इसको मतलब market में लाया जाएगा इस bill को लागू किया जाएगा before the assembly elections विधान सभा चुनाओं से पहले letter this year इस साल के बाद में मतलब इस साल में थोड़ा आगे चल कर letter जो होता है वो time में बाद के लिए आता है letter का opposite होता है earlier letter का opposite क्या होता है earlier और दोनों ही क्या बताते हैं time बताते हैं ठीक है ना फिर समझ लो seen in this light कि इस संदर में अगर बात करेंगे आप तो जो decision है राजस्तान government का क्या decision है कि राजस्तान platform based gig workers के लिए registration welfare bill 2023 की इसनों ने घोशना की है इसका स्वागत किया जाना चाहिए ठीक है तो decision का स्वागत decision की verb should be welcomed पैसी बीके साथ third form है चाहे इसको introduce किया जाएगा assembly election से पहले इस साल में थोड़ा सा आगे चल कर while the draft bill invasives invasives का मतलब होता है foretell या फिर इससे कहेंगे predict मतलब परिकल्पना करना imagine करना जिसमें पहले से ही कुछ चीज़ें मतलब बताना कि ऐसा ऐसा होगा तो while जो है वो conjunction होता है दो clauses को जोड़ता है दोनों contradictory clauses हो सकते हैं विरोधाभासी उपवाक्य हो सकते हैं तो यद्दपी जो draft bill है अभी तो कच्चा ही है मसोदा है अभी तो पूरा तयार नहीं हुआ है तो उसको draft बोलता है तो यह जो कच्चा bill है अभी जैसे इसी विध्यक बना नहीं है तो यह जो कच्चा bill है उसमें परिकल्पना की गई है welfare board की इसमें कहा गया है कि welfare board बनेगा that will design welfare policies और यह welfare board का काम क्या होगा welfare board के लिए that आ रहा है relative pronoun इस board की verb है वो will design है यह welfare board welfare policies बनाएगा ठीक है कल्यान कारी schemes बनाएगा and here grievances grievance का मतलब है complaint शिकायते और क्या करेगा इस board का काम होगा कि शिकायते सुनेगा किसकी gig workers की on a peace rate basis peace rate basis का मतलब मात्रात्मक रूप से जो जितना काम करता है जो जितना उपयोगी है उस हिसाब से मात्रात्मक रूप से वो शिकायते सुनेगा the specificities of the policies यह हो गया कि क्या खास बाते हैं policies की नीतियों की and how they might benefit और कैसे वो benefit पहुँचा सकती है might एक model होता है जो remote possibility के लिए आता है दूर की संभावना कमजोर संभावना के लिए आता है ठीक है और कैसे वो benefit कर सकते हैं workers को are still unclear वो अभी भी as-pust है फिर समझो यद्दपी draft bill के अंदर एक परिकलपना की गई है कि welfare board बनेगा welfare board क्या करेगा welfare policies को design करेगा और क्या करेगा gig workers के शिकायतों को मात्रात्मक अधार पे सुनेगा फिर भी इस policies की wishes बातें क्या होंगी और कैसे वो benefit पहुँचाएंगी ये दोनों चीजें जो हैं are है still का मतलब होता है even now ये आपका adverb है अभी भी ये बात unclear है as-pust है बात समझ में आगई इसका screenshot ले सकते हैं आगे देखे the board is expected to work towards the social welfare copus copus जो शब्द है इसको copus पढ़ते हैं इसका मतलब होता है collection या treasury कोश कह सकते हो collection या treasury ठीक है तो कह रहा है कि जो board है welfare board है is expected to work इससे ये आशा है इससे expect किया गया है कि ये काम करेगा किसको लेकर social welfare copus को लेकर एक समाजिक कल्यान कोश को लेकर which will be financed और इसको पैसा कहां से मिलेगा by a cess cess का मतलब होता है एक विशेस प्रकार का tax वैसे tax ही होता है लेकिन किसी विशेस प्रयोजन को लेकर tax लगाएं जैसे कि education cess है तो सिक्षा को लेकर tax लगाया है कोई भी खास चीज़ को लेकर tax लगाया है उसको बोलते है cess तो ये काम ये पैसा कहां से आएगा cess से आएगा cess किस पर लगा रहे हो digital transactions पर जो online transaction है उन पर ये transaction करेगा कौन consumers करेंगे on the platforms ठीक है और वो platforms that utilize utilize का मतलब होता है use करना वो platform जो use करते हैं gig worker labor को समझ में आ रही ये बात जैसे हमने कोई भी service ली हम कहीं पर मान लीजिए ride हमने book करवाई हम कहीं पर गए जो पैसा हम देंगे तो उस पर एक cess लगेगा वो cess से finance किया जाएगा तो board की verb है is expected इस board से आशा की जाती है कि ये काम करेगा social welfare को पस को लेकर जिसको की पैसा मिलेगा cess से और cess किस पर लगाया जा रहा है consumers के दोवारा जो platforms पर पैसों का लेंदिन हो रहा है उसके दोवारा ठीक है और ये कौन से platforms हैं वो platforms है जो gig worker labor को यूज करते हैं अब लेखा कर रहा है कि ये जो scheme है न ये कोई unfamiliar नहीं है नई scheme नहीं है कि ऐसा नहीं है कि हम इसके बारे में जानते ही नहीं ये पहली बार हुआ है थोड़ा समझाया है डेश लगाके platform workers in the transport sector in Thailand and Malaysia कि ये जो platform workers हैं कहां पर transport sector में जैसे कि ride वाली बाती कर लो गाड़ी से बाइक से आना जाना करते हैं तो Thailand और Malaysia में जो workers हैं न for instance उधारन के लिए benefit इनकी verb है benefit इनको lab मिलता है health और accident insurance का इनको स्वास्ते बीमा और insurance मतलब accident बीमा मिलता है साथ में समाजिक सुरक्षा मिलती है that is financed by और इसको पैसा कहां से आता है ये पैसा आता है deduction of 2% for every ride के हर ride के लिए 2% पैसा deduct होता है उससे ये इनको ये health बीमा और accident बीमा मिलती है this scheme की verb is है platform workers की verb है वो benefit है ठीक है इसका screenshot ले सकते हैं फिर कहा गया recently हाल ही में the union government passed the code on social security हाल ही में किंद्र सरकार ने pass किया है पारित किया है एक समाजिक सुरक्षा सहीता को ये चार जो सरमिक सहीता है उसमें से एक है which also allowed जिसने allow किया है for some social security इसने भी कुछ समाजिक सुरक्षा के बारे में कहा है gig workers के लिए but the scheme remains only remains on paper लेकिन ये जो scheme है के वल कागजों में रहेगी ठीक है without proper implementation अगर आप सही तरी केसे इसको लगू नहीं करते हो proper implement नहीं करते हो implementation होता है implement करने का process लगू करने की प्रक्रिया security code को पास किया है ठीक है समाजिक सुरक्षा सहीता को पास किया है तो ये चार जो labor codes है उनमें से एक है इसने कुछ समाजिक सुरक्षा दी है gig workers को लेकिन ये scheme जो है वो केवल paper पर है यदि आप proper तरीके से इसको implement नहीं करते हो तो इस राजस्तान's pioneering draft bill pioneering का मतलब है जो अगरणी है इससे पहले किसी ने नहीं किया और किसी राजे ने शुरुवात नहीं किया तो pioneering का trail blazing कह सकते हो जो अगरणी हो एकदम नया हो इससे पहले किसी ने नहीं किया हो originating हो ठीक है उसको बोलते हैं किया pioneering तो राजस्तान का जो यह अगरणी draft bill इसलिए बोल रहे हैं कि यह एक अच्छा bill है takes off का मतलब है suddenly सफल होना take off वैसे तो उड़ान भरना है तो इसको भी वैसे ही मानो कि अगर यह bill उड़ान भरता है इसका मतलब to succeed suddenly अचानक से सफल होना तो अगर मान लो यह bill सफल हो जाता है other states could be compelled तो अन्य राज्जे जो हैं वो भी क्या हो सकते हैं मजबूर compelled का मतलब क्या होता है impelled या फिर forced तो अन्य राज्जे भी मजबूर हो सकते हैं किस लिए utilize करने के लिए use करने के लिए किसको similar measures ऐसे ही steps to ensure the welfare of gig workers की वो सुनिश्चित करें gig workers का welfare तो यह राज्जे राज्जे जाता है तो अन्य राज्जे other के साथ में noun plural आता है या फिर यहों कहें कि plural noun से पहले other आता है another नहीं आता है तो यह भी क्या हो सकते हैं तो यहाँ possibility बता रहा है तो यह मजबूर हो सकते हैं कि ऐसे ही कदम उठाएं इन्ही steps का use करें किसलिए सुनिश्चित करने के लिए क्या welfare और किसका welfare gig workers का ठीक है भी तो यह था आज के इस editorial में जो कि इस week का अंतिम editorial होता है Monday to Friday ठीक शाम पांच बजे हम मिलते हैं तब मुलाकात होगी Monday को ठीक शाम पांच बजे तब तक लिए नमस्कार Thank you very much